बुलु स्री प्राणनाथ प्यारे की जय बुलु स्री सद्गुरु महराज की स्री महमती कहवे यौकर ए पढ़े बड़े कुफर बात उन नजर इनको नहीं तो कजा की न हुई खबर सनन्ध पत्री बड़ी तुमको देऊं सुख जागनी साथ जी मेरे आधार प्रणाम जी संद्गुरु साथ अक्षराति धाम देनी स्री राज्ये स्री इंद्रावती जी के हुरुदे धाम में विराजबान होकर सनन्ध ग्रंद के इस प्रकरण के माध्यम से हम सब सुन्दर साथ को संबोधित कर रहे हैं सनन्ध पत्री बड़ी ये इस प्रकरण का विशय है बितक में हम सब ने बड़ी पत्री के प्रसंग को सुना है कि कैसे बारह मुमिन औरंग जेब के दरबार में जाते हैं उन्हें संदेश देने के लिए उनके समर्पण के विशय में हमने बितक में सुना है पढ़ा है और औरंग जेब के ततकालिन दरबारी और सरीयत के जो कटर अनुई आई थे उन्होंने मुमिनों पर जो जुल्म किया अत्याचार किया तो उन सुन्दर्शाथ को दिलासा देने के लिए सांत्वना देने के लिए स्रीजी ने ये पत्री लिखी थी जो बितक में हम सब सुन्दर्शाथ प्रतिवर्ष सुनते हैं और जिसको पढ़ते हैं और उसी बड़ी पत्री को संक्षेप में सनन्द ग्रंद के अंदर समाहित किया गया है हम पिछले कुछ दिनों से लगातार, रास, प्रकास, खट्रीतू, कलस इस तरह से अलग-अलग ग्रंदों की चर्चा सुन रहे हैं और उसी क्रम में आज हम सनन्द ग्रंद से इस प्रकरण की चर्चा सुन रहे हैं सनन्द का अर्थे वास्तविक्ता कि हम समझते कुछ और है या हमारी मान्यता कुछ और होती है लेकिन वास्तविक्ता कुछ और होती है ये आवश्यक नहीं है कि जो हमारी मान्यता हो वही धर्म संगत हो अथवा वही पूर्ण सत्य हो मान्यता और धर्म में फर्क होता है इस सनन्द ग्रंथ में सरीयत के जो ततकालीन अनुयाई थे जितने भी कटर मुसल्मान थे उन सब को धर्म की वास्तविक्ता बताने के लिए कुर्रान की वास्तविक्ता बताने के लिए इस ग्रंथ का अउतरण हुआ चुकि मुहमद साब के कथनों का उल्टा अर्थ लेकर अथवा अर्थ का अनर्थ करके इन्होंने धर्म के नाम पर जो अत्याचार किया है बरबरता की है और अपनी धर्मांदता में अंधे हो करके जैसा नरसंगहार इन्होंने किया है वैसा सायद ही इतिहास में किसी ने किया हो इसके पीछे कारण क्या था? कुरान में कहीं पर भी ऐसा वर्णन नहीं है कि धर्म जबरज़स्ती का विश्टय है कुरान का तो कथन है, मुहमद साहब कहते हैं कि तुम्हारा इमान तुम्हें मुबारक हो और उनका इमान उन्हें मुबारक हो कहना अथवा बताना तुम्हारा फर्ज है लेकिन अगर कोई वेक्ति उसी कुरान में से ये कहने लग जाए कि रमजान के उन पवित्र महिनों को छोड़ करके बाकी दिनों में जितने भी मुश्रिक और काफिर हैं वो जहां मिले वही पर मार डालो अगर कोई ऐसा कथन कहे तो आप क्या कहेंगे एक तरफ तो जितने भी मुसल्मान हैं उस खुदा को उस अल्लह ताला को अल रह्मान कहते हैं सब पर रहम करने वाला अति क्रिपालू अति दयालू कहते हैं उसको रहीम कहा जाता है रहमान कहा जाता है कि वो सब पर कृपा करता है, सब पर दया करता है केवल मुसल्मानों पर दया करने वाला, केवल मुसल्मानों पर कृपा करने वाला तो कहीं पर भी नहीं लिखा है तो इन्होंने जो कुरान में मिलावट की आज भी विश्व में ऐसे बहुत सारे ज्यानी मुसल्मान है जो ये तो कहते हैं कि हाँ कुरान में मिलावट हुई है लेकिन कटरता के कारण धर्मांदता के कारण उसमें सुधार करने के लिए कोई तयार नहीं है और उसी कमी की वजह से आज विश्व में जिहाद के नाम पर जितना भी आतंक फैलाया जा रहा है अलग-अलग माध्यमों से उन आतंकों का और इस वैस्विक असान्ती का कारण ही यही है ऐसा नहीं है कि भारतिय परंपरा में सनातन धर्म गरंथों में कोई मिलावट नहीं हुई है लेकिन जैसे जैसे यह पता चलता गया कि इन गरंथों में मिलावट की है हमने उन गरंथों की मिलावटों को सुधारा जैसे उदाहरन के लिए क्योंकि अच्छाई और बुराई हर जगह पर होती है जब भारत वर्ष में वाम्मार्ग का चलन था वाम्मार्ग बहुत अधिक फैला हुआ था इन्होंने वेद के एक मंत्र को जिसमें अग्रे कृतम शब्द आया है ततकाली ने वाम्मार्गी पंडितों ने अग्रे कृतम को अग्ने कृतम कर दिया था और फिर इन्होंने धिरे धिरे करके सती प्रथा चालू की कि पती के मर जाने के बाद में पत्नी को सती करना है उसके बाद कुछ लोगों ने जाती प्रथा चालू की अर्थ का अनर्थ करके इसी तरह से बहुत सारी कुरीतियां भारत में भी फेले लेकिन जैसे जैसे ज्ञान का प्रचार होता गया जैसे जैसे समाज में महापुरुस आये उन्होंने अपने अंदर की कमी को निकालना सुरू किया स्वामी दैयनेंद सर्श्वती ने सनातन मत में ही फैली हुई कुरितियों को समाप्थ किया इसी तरह से ब्रह्म समाज के कुछ लोगों ने भी सति प्रत्ता इत्यादि का बली इत्यादि का विरोध किया लेकिन कट्ठर्था के कारण, जितने भी कट्ठर मुसलिम है वो ये स्विकार करने के लिए तयार नहीं है कि कुरान में मिलावट हो सकती है और अगर कोई ये कहने की हिम्मत करता भी है कि हाँ कुरान में मिलावट होई है तो उनको जान्चे मारने की धमकी दी जाती है इसलिए कोई भी इसमें सुधार करने के लिए तयार नहीं है नहीं तो अगर हम इसलाम मत कही ग्रंथों की बातों को मानें चाहे हम सबे मेराज को देखें जिसमें मुहम्मद साहब के द्वारा जो उन्हें दर्शन हुआ खुदा का उसका वर्णन है और उसमें ये कहा गया है कि उन्होंने खुदा से 90,000 हरुफों में बात की और खुदा ने ये उनको आदिस दिया ये निर्दिस दिया कि 90,000 में से 30,000 हरुफ जो सरीयत के होंगे उन्हें तुम जाहिर कर देना 30,000 तरीकत के जो होंगे अगर कोई योग्य विक्ति मिले तो उन्हें तुम देना और बाकी के जो 30,000 हैं हकीकत और मारिफत के वो में जब फर्दा रोज को अर्थात कयामत के समय में आऊंगा तब उसे जाहिर करूँगा उस हिसाब से कुरान के अंदर 30,000 सरीयत के और 30,000 तरीकत के कुल मिला करके 60,000 हरुफ होने चाहिए थे लेकिन आज कुरान में 73,000 से कुछ उपर 73,000 से 74,000 के बीच में हरुफ हैं तो ये जो 13,000 हरुफ हैं वो कहां से आए तो ऐसे ही जो समय समय पर मिलावट हुई है जिनको कुछ मुसल्मान सैतानी आयत भी कहते हैं तो उन सैतानी आयतों की वज़े से आज समाज में जो भी जिहाद कहें चाहें कटरपन्द कहें इन सब का आज आतंक मचा हुआ है तो उस समय भी पांचवे दिन की रिला में जिस समय का ये वड़न किया जा रहा है उस समय भी आप चाहें मुगलकाल को देखें चाहें मुगलकाल से पहले भिन भिन मुसलिम आकरानता आकर के केवल धरम के नाम पर आपने इतिहास में पढ़ा होगा तैमुरलंग ने केवल मेरठ में एक लाख के लगबग हिंदों का नरसंगार किया था औरंगजेब के बारे में कहा जाता है कि जब तक वो सवामन जनेव अपने तलवार के वल पर अथवा डरा धमका करके नहीं उत्तरवा लेता था तब तक वो भोजन ग्रहन नहीं करता था तो उस कटरता के कारण जब पूरा देश अथवा संपूर्ण संसार में त्राही त्राही मची हुई थी ऐसे समय में श्री प्राणनाजी आखरू लिमा मुहम्मद महधी के रूप में जाहिर हुए और उन्होंने अपनी इस ज्यान को जाहिर करने के लिए औरंग जेब तक पहुचाने के लिए प्रयास किया और उसी प्रयास के क्रम में उनके जो बारह प्रमुख सुन्दर साथ उन्होंने औरंग जेब के दरवार में ये संदेश पहुचाया जिसका वणन हम प्रतिवर्ष भी तक में सुनते हैं और ना स्रिफ सुनते हैं बलकि उन्हें बहुत ही प्रेम से स्रद्धा से याद करते हैं लेकिन अगर हम उन सुन्दर साथ के नक्से कदम पर चलने का प्रतिफ याद कर लेना और बस दिल से दिल में थोड़ी से स्रद्धा दिखा देना ये इसका कोई लाब नहीं है क्योंकि अगर हम कहते हैं कि हम उन ब्रह्म मुनियों पर स्रद्धा रखते हैं तो पहले ये समझना होगा कि स्रद्धा किसे कहते हैं स्रुत उपसर्ग पुर्वक धा धातु से स्रद्धा सब्द बनता है सत्य को धारण करना ही वास्तों में स्रद्धा है उनके गुणों को धारण करना उनके द्वारा किये गए अच्छे आचरणों को धारण करना ही वास्तों में उनके प्रति स्रद्धा है अगर हम इस प्र करण को उस बड़ी पत्री में 151 चौपाई है और उसमें प्रत्य चौपाई में श्रीजी सिखापन दे रहे हैं और उन ब्रह्मामुनियों की प्रसंचा कर रहे हैं कि उन्होंने कितना बड़ा काम किया आप बड़ी पत्री को देखेंगे बितक में स्रीजी कहते हैं कि आज लो इस ब्रह्मान में बहुत डरते लेते नाम आकरुल इमाम मुहम्मद महदी साही बुज़माम का नाम लेते हुए भी सब लोग डरते थे कि ये सरीयत के कटर अन्याई हमें मार डालेंगे लेकिन उन ब्रह्मामनियों ने उनहीं के घर में जाकर के औरंगजेप के दरबार में जाकर के वो संदिश दिया और उसके बाद उन पर जो भी जुलम हुआ उस जुलम को उन्होंने सहा और उस जुलम से कोई भी दुखी द्रवित ना हो इसलिए श्रीजी ने उन सब को धैर्य बनाने के लिए ये पत्र लिखा और कहा रहे हैं तुमको देऊ सुख जागनी साथ जी मेरे आधार श्रीजी उन सुन्दर साथ को अपना आधार बता रहे हैं जैसे ब्रह्मस्रिष्टियों का आधार राजी है वैसे ही राजी का आधार भी ब्रह्मस्रिष्टि है जैसे राजी खिल्वत ग्रंथ में कहते हैं रहना सकू में रूह बिना रूहें रहना सके मुझबिन जैसे ब्रह्म स्रिष्टी इस संचार में पहचान हो जाने के बाद उसी चोपए में आगे कहा है जब पहचान होवे वाको तब सहना विच्छोआ किन ब्रह्म स्रिष्टियों को जब राज्जी के पहचान हो जाती है तो वो राजी से एक पल के लिए भी बिचोहा अत्वा वियोग जुदाई सहन नहीं कर सकती। तो जैसे हम राज्जी को प्राणनाथ कहते हैं हम राज्जी को प्राण आधार प्राण वल्लभ प्राण प्रियतम कहते हैं वैसे ही राज्जी भी तो हमें प्राण की आधार कह रहे हैं और हम तो सर्फ मुख से कहते हैं प्राणनाथ हमने कलस क्रिंद की चोपाय में भी सुना कि किस तरह से हम कीवल उनको प्राणनात कहते हैं लेकिन प्राण वायू की तरह हम उनको उतना महत्व नहीं देते हम उन्हें उतना महत्व नहीं देते कि जैसे प्राण वायू के नह रहने पर हमारे प्राण छूट जाते हैं उसी तरह से राजी के नम मिलने पर हमारी वैसी स्तिती नहीं बनती है तो हम तो सुर्फ कहने के लिए उनको प्रान अधार कहते हैं आत्मा का अधार कहते हैं लेकिन राजी ने जब ब्रहुत अधार कहा तो उन्होंने उस बात को साबीत भी किया वितक के अंदर बड़ी पत्री में वो कहते हैं मेरे प्राण के प्रितम आतम के आधार उन्होंने कहा आप मेरे प्राण के प्रियतम हो आतम के आधार हो भेख धरे जो वासना छोटे बड़े नरनार इस संसार में आई और कोई उम्र में छोटा है कोई बड़ा है कोई नर अर्थात कोई पूरुष तन में आया है कोई नारीक के तन में अर्थात कोई स्त्री तन में आया है अब उन में से अब बारह मुमिनों ने भी मुसल्मानों का वेश्दारन किया है और वहां जाकर के औरंगजिव के दरवार में जाकर के संदिश दे रहे हैं और ऐसे संदिश देने वाले ब्रह्म मुनियों को आगे कहते हैं सुनियो भीम मुकुंद जी उधव के सवस्याम हम पाती पड़ी महम्मद की सब पाई हकीकत धाम श्री जी कह रहे हैं जितने भी उस समय प्रमुख सुन्दर साथ माने जाते थे प्रमुख का मतलब ऐसा ने कि कोई बड़ा है कोई छोटा है आत्मिक दिश्टी से तो सभी समान ही है लेकिन इस संचार में जो जितना अधिक त्याग करता है समर्पन करता है सेवा में आगे होता है उनको सिर्दार कहा जाता है तो भीम भाई जी ने जो त्याग किया, मुकुन दाह जी ने जो त्याग किया, उद्धव जी ने, केशो दाह जी ने, स्याम भाई ने, इन सब ने जो त्याग किया तो उनका नाम ले रहे हैं, और उनका नाम लेकर कि इस चोपई में कहा जा रहे हैं, इसका मतलब यह नहीं कि सिर्फ उन्हें कहा जा रहा है उन ब्रह्म सिस्टियों का नाम लेकर के हम सभी सुन्दर्शाथ को संबोधित किया जा रहा है और स्रीजी कह रहे हैं संबोधन क्यों कर रहे हैं कि हम पाती पढ़ी महम्मद की सब पाई हकीकत धाम हमने मुहम्मद साहब की पत्री को पड़ा उन करके आए हैं कुरान रूपी स्री जी कहते हैं हमने उस पत्री को पढ़ा और उस पत्री को पढ़ करके उस कुरान को पढ़ करके हमने क्या पाया सब पाई हकीकत धाम हकीकत का मतलब होता है वास्तविकता सनंद का मतलब भी वास्तविकता है तो हमने उस कुरान की वास्तविकत कि उन्हें गर्व होना चाहिए कि उनको वो तारतम ज्ञान मिला है ऐसी ब्रह्मवाणी रुपी चावी मिली है कि धर्मग्रंथों में लिखी प्रत्यक इसारतों को प्रत्यक रहस्यों को वो समझ सकते हैं अपने तारतम रुपी चावी के द्वारा केते हैं अपने घर की इसारतें और न समझे कोई कोई दूसरा समझ ही नहीं सकता सरकार स्री एक उदारन दिया करते थे पति पतनी का कि पति अगर कोई चिठी भेजता है पतनी के लिए और उसमें इसारे में लिखा होता है कि ये करना वो करना तो उस इसारे को वही समझ सकता ह जिसने भेजा है या फिर वही समझ सकता है जिसके लिए भेजा गया है तो धर्मगरंतों में जो साक्षियां लिखी है वो सबसे पहले ब्रह्म स्रिष्टियों के लिए है कि ब्रह्म स्रिष्टी उन साक्षियों की पहचान करेगी उसके बाद जीवों को उसकी पहचान जैसा कि वाणी का कथन है पहले सुख सुहागनी पीछे सुख संसार तो हम सब सुन्दर साथ को गवरवान भी तो होना चाहिए कि हम हमारे पास वो तार्तम के अंदरुपी कुंजी है चाबी है जिससे कि हम धर्मगरंथों के रहस्चियों को खोल सकते हैं चाहिए कोई भी ग्रंथ हो चाहिए वो कतेव पक्ष के इंजिल जम्बूर तौरेत और कुरान हो या फिर वेद पक्ष के अथा थिंदु धर्मगरंथ में वेद हो दर्शन हो उपनिशद हो चाहिए गीता हो भागवत हो उन सभी ग्रंथों के रहस्चियों को हम खोल सकते हैं मेरी आत्मा का प्रियतम कौन है कहां है कैसा है क्या करता है अरथाद परमात्मा के धाम लिला और स्वरुप का वर्णन सिर्फ तार्तम ग्यान के आधार पर ही हम जान सकते हैं और दूसरों को कौन है कौन है कहने का मतलब यह है कि एक कलस्क ग्रंद के अंदर चौपई आती है कि भी बेवरा वासना जीव का या के जुदे जुदे है ठाम जीव का घर है नीद में वासना घर स्रिधाम जीव तो जीव की उत्पति ही नीद से हुई है और नीद से जिनकी उत्पति हुई है अर्थात जो स्वपन है स्वपन का मुल्य क्या है स्वपन का मतलब जैसे ही हम सपने में बहुत विशाल ब्रह्मान को भले ही देख लें बड़े बड़े पाहाड देख लेते हैं कभी कभी हम जब डरावने सपने देखते हैं बड़े बड़े राक्षे से देखते हैं बहुत छारे लोग देखते हैं जो हमें मारने के लिए जो हमें भगा राहे होते हैं लेकिन शपना कीतना भी बड़ा हो जब हम जागरितां स्था में देखते हैं तो नों-टूल के कण के बराबर भी स्था में सकता है इसका मतलब यह है कि तो कुछ भी नहीं है सुपन की स्रिष्टी वेराट सुपन का अज हमारे स्थिति कैसी हुई स्रीजी इस चौपाई में कह रहे हैं कि और कोई तो समझे जो कोई दूसरा हुए हम ब्रह्म स्रिष्टियों के लाव और कुछ तो है ही नहीं और अगर और कुछ दिख रहा है तो वो केवल जूट है लेकिन किरंतन की एक चौपाई कहती है सुपन की स्रिष्टी वैराट सुपन का जूटे सांच धपाया असत आपे सो क्यों सत को पेखे इन पर पेड़ न पाया जो स्वयम असत्य है वो सत्य की पहचान कैसे कर सकता है स्वपन में अगर हम किसी को देखते हैं तो स्वपन का कोई व्यक्ति जागरिता उस्था कि किसी को कैसे पहचान सकता है बला लेकिन आज क्या हो रहा है जूट ने सत्य को ढख लिया है आज हर जगा पर जूट ही जूट का सामराज्य है क्यों क्योंकि सत्य पर अभी परदा डला हुआ है जो सत्य है और जो अपने आपको सत्य समझते हैं ऐसी ब्रह्मिस्ष्टियां अभी जूट के परदे में अपने आपको ढख करके रखी हुई है और जब तक ये पर्दा नहीं हटेगा तब तक इस संसार में सत्य का सामराज्य फैलने वाला नहीं है स्रिजी ने तो कह दिया कि और कोई तो समझे जो कोई दूसरा होए लेकिन जो है वो भी ना समझे तो उसका क्या किया जाए जो असत्य है वो तो सत्य की पहचान नहीं कर सकता वो ये नहीं जान सकता कि सत्य क्या है लेकिन जो सत्य है वो सत्य की भी पहचान कर सकता है असत्य की भी पहचान कर सकता है स्वपन के जो स्वपन में तरंगों से बनी हुई जो स्रिष्टी है मन के तरंगों से बनी हुई स्रिष्टी वो बाहर की पहचान नहीं कर सकती लेकिन स्वपन से जागरित आउस्था का जो व्यक्ति है वो बाहर की भी अर्था जागरित आउस्ता के विशे में भी बता सकता है और स्वपन के विशे में भी बता सकता है लेकिन उसके लिए आउस्य चेखे स्वपन से जागने की अगर हम जागे नहीं, अगर हम जागरित नहीं हुए अपने आपको स्वपन का ही समझते रहे कलस के अंदर ही एक प्रकरण है मेरे साथ सनमंधी चेतियो ए हासी का है ठोर प्यू वतन आप भूल के कहा देखतो हो और उसमें इंद्रावती जी उस प्रकरण में कहती है कि है मेरे परम्धम के ब्रमस्टिक आप सब चेतिय सावधान हो जाईए आप राजी को स्वयम को और घर को भूल करके क्या देख रहे है और उसी प्रकरण की अगली चोपई में कहती है साथ जी तुमको उपजिया खेल देखन का ख्याल जाको मूल नहीं इस चोपई में कह रहे है कि और कोई तो समझे जो कोई दूसरा है ही नहीं उसी तर Dinge की है ले जाको मूल नहीं जो खुछ है ही नहीं उसने हमें बाध लिया है जल्प हम कहते है हम सब सुन्दरशाथ एक बात कहते है कि क्या करें माया हमें छोड़ती नहीं एक बालग था और उसने क्या किया इस तर से खंबे को पकड़ लिया था जोर से और रोता जा रहा था उसकी मा ने जब उसको देखा कि क्या हुआ है रो क्यूं रहा है बेटे ने का मम्मी ये खंबा मुझे छोड़ नहीं रहा है अब मा देख रही कि अरे मेरे बेटे को खंबे ने पकड़ लिया है अब मा रोने लग गई कि मेरे बेटे को खंबे ने पकड़ लिया है और मा बेटे का रोना धोना सुन करके गाओं के जो उसके घर के आसपड़ोस के जो लोग थे अड़ोसपड़ोस के वो आए उन्हें ने एक महात्मा जी आते हैं महात्मा जी आये उन्होंने देखा कि भीड लगी हुई है भीड को चीरते हुए हटाते हुए वो आगे गए तो वो देखते हैं कि अच्छा यह मामला है सब लोग इस वज़े से रो रहे हैं कि बालक को खंबे ने पकड़ लिया है लेकिन महात्माजी तो समझदार थे उन्होंने क्या किया कि थोड़े से बेर का मौसम था बेर लेकर क्या है मुठी भर के और मुठी भर करके उन्होंने उस बच्चे को दिया कि यह लेलो यह बेर लेलो जैसे उसने बेर देखा उसने खंबे को छोड़ा और बेर को हाथमें घ्रहन करने के लिए स्विकार करने के लिए मुठी उस महात्मा की तरफ अपने हाथ कर दिये कि उस बच्चे का मत अभी उसमें लगा हुआ इस बात को वो समझ नहीं पार रहा है और जैसे ही उसकी प्रिय वस्तु दे दी अपने हाथ को उसने खंबे से छोड़ करके उस प्रिय वस्तु की तरफ लगाया वैसे ही माया ने हमको नहीं पकड़ा है हम ही माया को प्रिय समझ करके माया को प्यारा समझ करके उसको पकड़े हुए हैं और उसी में हम इच्छा करें तो हमारी सूर्था इधर से उधर की तरफ हो लेकिन हम तो हमारी स्थिति तो अभी कैसी है कि हम भी उसी तरह से खंबे को पकड़े हुए हैं माया को पकड़े हुए हैं और हम कहते हैं माया छूड़ती नहीं है माया चुटती नहीं है हमें, राज जी बुलाते नहीं है, हमें, हमारी सारी बातें इसी तरह की होती है। लेकिन जहां बात आती है अपने आत्मिक लाब की तो वहां के लिए हम राज्जी के नाम का बहाना कर देते हैं कि राज्जी का हुकम नहीं होगा इंद्रावती जी ने इस चौपई के माधिम से एक बहुत बड़ी बात बता दी एक बहुत बड़ा अधिकार दे दिया हम सब सुन्दर्साथ को कि और कोई तो समझे जो कोई दुसरा कोई समझ ही नहीं सकता इसको समझने का अधिकार सबसे पहले ब्रह्म स्रिष्टियों को है लेकिन हम सभी सुन्दर साथ को समझना होगा कि इस अधिकार को ग्रहन करते हुए एक हॉलिवुड की बहुत ही प्रसिद मूवी है सायद सबने देखा होगा नाम अभी मुझे धियान में नहीं आ रहा है उसमें उसका जो सूपर हीरो होता है वो एक बात कहता है कि जब भी किसी वेक्ति के पास में बहुत बड़ी ताकत आती है अर्थात सक्ति आती है तो जितनी अधिक सक्ति आती है उसकी responsibility उसकी जिम्मेदारी भी उतनी ही बढ़ जाती है और इसको सीखने के लिए इस बात को सीखने के लिए हमें उस मूवी का ही सहारा लेने की जरूरत नहीं है जब हम बच्पन में नैतिक सिक्षप पढ़ते थे स्कूल में छटी सात्वी में तो हमारे स्कूल में भी यह बात सिखाई जाती थी कि अधिकार और कर्तव्य एक सिक्के को दो पहलू होते हैं किसी व्यक्ति को अधिकार अगर मिलता है, तो उसके साथ साथ उसके उतने ही कर्तव्य जोड़ जाते हैं। वैसे ही हम ब्रह्म सिष्टियों को राज्जी ने ये सोभा दिये। चाहे आप किसी भी रुप में समझें, विश्व को अखण मुक्ति देने का अधिकार अगर हम समझते हैं, या फिर वैस्विक सांती का अधिकार समझते हैं, परब्रह्म की लिलाओं की पहचान कराने का, जीवों को जागरित करने का, ब्रह्म्हांड को जगाने का, कुछ भी स समझें, इतना बड़ा अधिकार आपको राजी ने दे रखा है, तो इसके साथ में करतव्य भी है, क्योंकि बिना करतव्य का पालन किये, अधिकार की अगर हम बात करते हैं, अधिकार की चर्चा करते हैं, तो वो फिर वियर्थ है, वो तो एक गैर जिम्मेदाराना बात हो हो गई, वो तो संसार के जूटे नेताओं की तरह हो गए, कि वो पहले वादे करते हैं, बहुत बड़े-बड़े, कि अगर हमें ये अधिकार मिला, अधिकार ही मिलता है, उनको राजनेता बनते हैं, संसत बनते हैं, उनको अधिकार मिलता है, वो कहते हैं, कि अगर हमें ये जो इनको ना करो अखन हम ये चोपाई कहते हैं कि कभी कहते हैं हम त्रिगुण हमारे खिलोने हैं कभी कहते हैं कि हमारे पास ही वो कुरान को खोलने की चाभी है हम ही वेद कतेब को खोल सकते हैं लेकिन कभी हमने देखा हम बात करते हैं करने की वे दर्षन उपनिशद का कभी स्वाध्य नहीं किया हमने कभी कत्यपक्ष्ट के ग्रंथों का कभी स्वाध्य नहीं किया तो हमें कैसे पता चलेगा हम सिर्फ एक चौपाई पढ़ लें कि अपने घर की इसारतिं और नहीं समझे कोई और कोई तो समझे जो कोई दूसरा होए अगर एक चोपाई को याद कर लें तो रहस्य थोड़ी खुल जाएगा उसके लिए तो तारतम गैंद रुपी चाबी चाहिए और समझे नवाड़ी में जो खुलने की कला दी गई है वो चाहिए अब आपके पास चाबी भी है खुलने की कला भी है लेकिन आप ताले तक ही ना पहुंचे तो तब भी उसका कोई लाब नहीं है रहस्य तो तब खुल सकता है जब आपके पास चाबी भी हो खुलने की कला भ इसलिए सनन्द ग्रंद के इस प्रकरण का जो भाव है वैसे तो इस प्रकरण पर विशे ही ऐसा है पूरे दिन भी चर्चा करते रहें तो भी समाप्त होने वाला नहीं है अगर संक्षेप में कहें थोड़ा सा समय और लेकर के तो जो बड़ी पत्री है बड़ी पत्री में स्रीजी ने ये सिखापन दिया है कि जो हमें जो अधिकार मिला है उसको कैसे भुनाना है और जो करतव्य मिला है उस करतव्य का पालन कैसे करना है बितक के अंदर उस बड़ी पत्री के 151 चौपाई के अंदर प्रतेक चौपाई में उन सब सुन्दर साथ को सिखापन भी दिया गया है दिलासा भी दी गई है और उनकी प्रसंचा भी की गई है कि उन्होंने जो काम किया वो कितना बड़ा था और आगे जो काम करना है वो कैसे करना है जितने भी सुन्दर साथ इस चर्चा को सुन रहे हैं आप भी तक की टीका खोलिए भी तक की टीका खोल करके इस बड़ी पत्री को देखिए कि बड़ी पत्री में कैसे स्रीजी ब्रह्म सुष्टियों को संबोधित कर रहे हैं कि जागनी कैसे होगी जो चौपई कह रहे हैं तुमको देऊ सुख जागनी अगर व्यक्तिगत रुप से मैं कहूं हो सकता है सबकी अपनी-अपनी अलग-अलग पसंद होती है सबका अपना-पना प्रिय प्रसंग होता है लेकिन मुझे पूरे बितक में से अगर ये कहें कि सिर्फ एक ही प्रकरण तुम्हें पढ़ना है अगर कोई मुझे ये कहे तो मैं कहूंगा कि मैं बड़ी पत्री पढ़ूंगा क्योंकि उसमें पूरी बात बताई गई है कि छठे दिन की लिला में वर्णन तो पांचमें दिन का है घटना पांचमें दिन की है लेकिन छठे दिन की लिला में आपको अपने कर्तव्य का निर्वाहन कैसे करना है और उस कर्तव्य का निर्वहन करते हुए जो जो भी बाधाय आने वाली है माया दज्जाल अग्यान ता कुछ भी समझें वो जैसे जैसे आने वाली है उनसे कैसे लड़ना है बिना घबराय धहिर्य के साथ में ऐसा सिखापन ब्रह्मिय सुष्टियों को श्रीजी ने दिया है तो सभी सुन्दर साथ अगर समय निकालें अगर एक एक घंटे का समय निकालते हैं तो भी दो दिन के अंदर आप बड़ी पत्री को बहुत अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं और उसके बाद आपको समझ में आएगा कि श्रीजी अथवा श्रीदाजी क्योंकि एक ही स्वरू में लाना आत्मसाथ करना भी अनिवाद्य है अगर हम उसको समझेंगे बड़ी पत्री को तो हमें पता चलेगा क्योंकि यह जो समय है यह जो अभी संकट का समय चल रहा है दुखत समय चल रहा है लॉकडाउन का या कोरोना वाइरस का तो यह तो कुछ समय के बाद में राज वहां तक तो सायद नहीं पहुंचाओगा क्योंकि चार-पांस दिन ही हुआ है रामाण को आते हुए मैं फिलाल देख नहीं रहा हूं लेकिन उसमें घटना आती है जो मैंने बच्पन में देखी थी कि जब मर्यादा पुरुसुत्तम राम राम से तु बना रहे थे पुल का निर्माण कर रहे थे तो रामाण में यह दिखाया गया है कि सभी वानर से अपने अपने सामर्थ के हिसाब से काम कर रहे थे और उसमें एक गिलहरी भी वो समंदर में डूबकी लगाती है और अपने भीगे सरीर को बालू में लोट पोट करती है और फिर जो बालू अब उसके सरीर में चिपक जाते हैं उसको ले करके फिर से नदी में जाती है उस समुंदर में और डूब की लगाती है उस घटना से हमें ये सिक्षा लेनी चाहिए चाहे वो आज के हिसाब से हो ये जो संकट काल है उसे हिसाब से देखें चाहे भविश्य में आने वाली घटनाओं को देखें या भूद काल में जो बीद गही उनसे सिक्षा लें तो उससे हमें ये सिक्षा मिलती है कि चाहे इस स अंककटकाल में सरकार की मदद करने के लिए हो जाए फिर भविष्य में इस ब्रह्म घ्यान को फuhलाने के लिए हू प्रत्यक सुंदर साथ की सेवा का अपना अपना महत्व है a अगर किसी के पास 100 करोड की संपत्ति है और अगर वो एक लाख रूपय का दान दे रहा है तो दान तो देही रहा है, सेवा उसकी भी है, लेकिन अगर किसी के पास 1000 रूपय है और उस 1000 रूपय में वो 50 रूपय भी दे रहा है, तो वैसे देखा जाए, amount के हिसाब से, quantity के हिसाब से देखा जाए, तो एक लाख रुपे और पचास रुपे में बहुत अधिक फर्क है, लेकिन अगर त्याग को देखा जाए, अगर आप percentage निकालेंगे, तो दोनों में कोई फरक नहीं रहेगा, भाव किसी का फरक नहीं है, भावतिक संचादनों की कमी किसी के पास हो सकते हैं, किसी के पास संचादना दिखो सकते हैं, तो एक गिलहरी की सेवा का भी अपना महत्व है, एक अंगद जैसे वीरवानर की सेवा का भी अपना महत्व है, तो इसलिए वरतमान में भी सभी सुन्दर साथ, जितने भी धर्म बाव लंभी जितने भी धर्मप्रेमिस अजन्वरिंद इस चर्चा को सुन रहे हैं तो सभी अपने अपने हिसाब से यह जरूरी नहीं है कि हम उसको जग जाहिर ही करें कि हमने इतनी सेवा कर दी है जितनी भी सस्थाएं इस बात को जाहिर कर रही है उसमें भी भाव सबका अलग अलग होता है अपना स्वार्थ पूरा करने के लिए अथवा अपनी इज़त के लिए कि हाँ अपना अभिमान बढ़ाने के लिए अहंकार बढ़ाने के लिए जाहिर ना करें लेकिन अगर आपक स्वार्थ नहीं होना चाहिए कि मेरा इतना बड़ा नाम हो जाए क्योंकि वैसे तो यह आपका व्यक्तिगत मामला है लेकिन सेवा का लाभ आंतरिक रूप से तभी मिल पाता है क्योंकि किसी चीज का हर चीज का लाभ तो होता है जैसे एक physics का सिद्धान्थ है कि every action has each and equal reaction आप आप सेवा कर रहे हैं उसका फल तो मिलेगा लेकिन आपने सेवा की और आपकी वहावाई इस संचार में ही हो गए तो फल मिल गए आपको आपकी प्रसंचा हो रही है आपको फलतों मिल ही रहा है लेकिन अगर आप इसका आंतरीक लाव लेना चाहते हैं तो बताने क्या हो सकता नहीं अगर आप ये चाहते हैं कि दूसरे लोग प्रेडित हो तो उस भाव से कर रहे हैं तो फिर इसमें कोई हर्ज नहीं तो आप सभी सुन्दर साथ से मेरा आग रहे, सभी धर्माओ लंभियों से, धर्म प्रेमीशजनों से, कि अपने अपने हिसाब से सहयो करें, आप एक भूखे वेक्ति को भी अपने सामरत के हिसाब से भोजन करा देंगे, तो वो भी सेवा है, आप सो लोगों की विवस्ता कर स सकते हैं। वो भी रूप से लाखों का दान दे सकते हैं। वो भी सेवा है प्रत्यक सेवा का अपना महत्व है। यह अभी के लिए भी याद रखें और सब किसे सारा माहल ठीक होने के बाद में जब हम सब सुदर्शाथ अपने मायावी कार्यों में भी लग जाएंगे उस समय भी ध्यान रखें कि जागनी के लिए भी आप सब के सेवा कि आऊ सकता है तो उसके लिए भी हम हमेशा तत्पर रहें हमारे अंदर ये हीन भावना ना हो किसी भी सुन्दर्शाथ के अंदर चाहे वो भौतिक रूप से अमीर हो या गरीब हो राजी ये देखते हैं कितना बड़ा एमांट ही तो दुनिया देखेगी और आप दुनिया की भक्ति तो नहीं कर रहें दुनिया की सेवा तो नहीं कर रहें राजी तो देखेंगे आपके दिल में भाव क्या है तो हमारे दिल में वह भाव बना रहे है भाव के साथ में हम सेवा कर करते रहें। हम इस वाणी को प्रतिक तक हम स्वयम की भी जागनी कर सकते हैं। और जैसा की स्री जी पहली चौपआ परहली चौपए हमें लेने के लिए उपरगत बातों का ध्यान मों रखना पड़ेगा जो जो कि हम आज की चर्चा में सुन चुके हैं अब मैं अपने सब्दों को विराम देता हूँ